जब से मैं प्रियंका को जानता हूँ पैंतीस साल हो गए मेरे ख्याल से, और मैंने देखा है वो हमेशा ही आ, हमेशा अलग लोगों के लिए, सारे अपने परिवार के लिए और देश के लोगों के लिए उन्होंने मेहनत की है और कभी अपने बारे में नहीं सोचा। अगर राजीव जी जीवित होते वो ज़रूर बहुत खुश होते कि प्रियंका जिसने जिन्होंने अपने पिताजी से, अपनी दादी से, माताजी से बहुत सीखा और अब वो सक्रिय राजनीति में और संसद के संसद में एक सांसद के रूप में देखेंगे। मैं हमेशा चाहता था कि प्रियंका संसद में आए और वो खाली प्रचार में ध्यान ना दे। कभी भी लोगों को लगेगा कि मुझे भी अपने राजनीति, सक्रिय राजनीति में आना चाहिए और संसद में होना चाहिए, तो मैं मैं वो कदम लूँगा। मैं बहुत खुश हूँ कि अब प्रियंका कदम वो ले रही हैं कि अपने लिए सोच रही हैं, अपनी मेहनत करेंगी, अपना प्रचार करेंगी खुद अपने लिए, क्योंकि जब से मैं प्रियंका को जानता हूँ पैंतीस साल हो गए मेरे ख्याल से, और मैंने देखा है वो हमेशा ही हमेशा अलग लोगों के लिए, सारे अपने परिवार के लिए और देश के लोगों के लिए उन्होंने मेहनत की है और कभी अपने बारे में नहीं सोचा। पर मैं खुश हूँ कि कांग्रेस पार्टी ने ये सोचा है कि उनको वायनाड से लड़ना चाहिए। और जब मैं वहाँ शामिल था कल और इतना ज़्यादा प्यार मिला, इतना ज़्यादा खुशी थी लोगों में, इतना उत्साह था कि हम अपने नामकरण के लिए पहुँच ही नहीं पाए। पर लास्ट में मतलब कि जैसे भी ये टाइम से पहुँचे, पर वो भी जल्दबाजी किया थोड़ा, पर पहुँच गए समय से। और पर बहुत खुशी थी लोगों में और मैं बहुत खुश हूँ कि प्रियंका ने ये सोचा है, अपना कदम लिया है कि सक्रिय राजनीति में आने के लिए, संसद में आने के लिए। और मुझे ये लगता है कि अगर राजीव जी जीवित होते वो ज़रूर बहुत खुश होते कि प्रियंका जिसने जिन्होंने अपने पिताजी से, अपनी दादी से, माताजी से बहुत सीखा और अब वो सक्रिय राजनीति में और संसद के संसद में एक सांसद के रूप में देखेंगे। मैं हमेशा चाहता था कि प्रियंका संसद में आए और वो खाली प्रचार में ध्यान ना दे या हमेशा वो लोगों के बीच में रहती है, पर मुझे ज़रूर लगा था कि अगर वो संसद में होंगे तो महिलाओं की आवाज़ बुलंद करेंगी और जो भी असल मुद्दे हैं जो बीजेपी नहीं उठाती है, जो छुपाते हैं, वो उनको बुलंद करेंगे। और कांग्रेस पार्टी के लिए भी बहुत ही अच्छा रहेगा कि प्रियंका भी जुड़ेंगी उनके साथ संसद में। और मे, बात मेरी रही तो मैं अभी तो लोगों के बीच में हूँ, ग्राउंड पे हूँ, मैं सेवा करता हूँ हमेशा अपने चैरिटी के द्वारा, अपने धार्मिक जो दौरा होता है पूरे देश में मैं करता हूँ और लोगों के बीच में रहता हूँ। और अगर कभी भी लोगों को लगेगा कि मुझे भी अपने राजनीति, सक्रिय राजनीति में आना चाहिए और संसद में होना चाहिए, तो मैं मैं वो कदम लूँगा। पर अभी मैं खुश हूँ कि मैं लोगों के बीच में रहता हूँ, उनकी सेवा करता हूँ, उनके जो मुद्दे होते हैं मैं समझता हूँ और अपने परिवार को भी बताता हूँ कि ये ये असल मुद्दे हैं जो ग्राउंड पे हैं और ज़रूर लोगों की बात रखता हूँ मैं।